हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Neelam Garg. आज हम बनाएंगे kadhi विदाउट ओनियन। इसको बनाकर तैयार करेंगे। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर डेढ़ किलो मैंने दही का यूज़ कर रही हूँ। दही से हम इसको kadhi को बनाकर तैयार करेंगे। और यहाँ पर मैंने ये थोड़ा सा खट्टा वाला दही इसमें यूज़ कर रही हूँ। और यहाँ पर मैंने हंड्रेड ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें बेसन यूज़ किया है। अगर करछी से नापे तो ये सर्विंग स्पून बड़े वाला जो होता है वो तीन मैंने यहाँ पर भरकर इसमें यूज़ किए हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको बीट कर लिया है। आप चाहे तो इसको सिंपल रई से भी इसको बीट कर सकते हैं। हैंड ब्लेंडर से मैंने इसको बीट किया है। तो यहाँ पर इसको मस्टर्ड ऑयल में बनाकर हम तैयार करेंगे। तो थ्री टेबल स्पून मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल इसमें ऐड किया है। छः से सात मैंने इसमें लौंग ऐड किए हैं, सात से आठ मैंने काली मिर्च ऐड की है, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी मैंने यहाँ पर इलायची इसमें ऐड किया है। और थोड़ा सा मैंने हाफ टी स्पून मेथी इसमें ऐड किया है, वन फोर टी स्पून हींग ऐड किया है। सभी मसाले इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, सभी खड़े मसाले का इसमें फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून इसमें हल्दी ऐड की है, वन टेबल स्पून इसमें मैंने लाल मिर्च ऐड की है, थोड़ी सी तीखी लाल मिर्च है। और मैंने यहाँ पर इसमें जो वन टेबल स्पून धनिया पाउडर इसमें ऐड किया है। और सभी मसालों को मैंने एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से भून लिया है। और जितना भी मैंने दही को बिलो कर रखा हुआ था उसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और यहाँ पर बड़े गिलास मैंने तीन इसमें पानी के ऐड किए हैं। और वन टीस्पून एंड हाफ मैंने इसमें नमक ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर तीन बड़े गिलास भर के मैंने इसमें पहले ऐड किए थे पानी के, और हाफ गिलास इसमें मैंने बाद में ऐड किया है। और मैंने इसमें वन टीस्पून कसूरी मेथी ऐड की है। सभी चीज़ों का फ्लेवर गाइस बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। kadhi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर पकौड़ियों के लिए मैंने बेसन लिया है, एक बड़ी सर्विंग स्पून मैंने यहाँ पर पकौड़ियों के लिए बेसन लिया है, उसमें कसूरी मेथी ऐड की है, थोड़ी सी वन पिंच मैंने हल्दी इसमें ऐड किया है, वन फोर टी स्पून मैंने इसमें नमक ऐड किया है। और मैं इसको यहाँ पर विदाउट बेकिंग सोडे के बनाकर इसको तैयार करूँगी। और वन टेबल स्पून धनिया पाउडर ऐड किया था, लाल मिर्च ऐड की थी वन फोर टी स्पून। तो मैंने इसको दस मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दिया था। और फिर मैंने यहाँ पर पकौड़ियाँ बनाकर इसमें तैयार करेंगे। तो यहाँ पर पकौड़ियाँ बनाने के लिए मैंने, आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल इसमें नहीं ऐड किया है। तो थोड़ी सी कम क्वांटिटी में अगर आप इसको बनाते हैं तो अच्छे से हमारी जो पकौड़ियाँ हैं बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही फूली फूली सी बनकर तैयार होती हैं। तो पकौड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं। इस साइड में बीच में kadhi kadhi को भी चलाती जा रही हूँ। तो kadhi को मैं जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए लगातार चलाना होता है, वरना ये पैन में लगने लगती है। तो इसीलिए मैं इसको कंटिन्यू स्टर कर रही हूँ। तो बचे हुए ऑयल में मैंने यहाँ तीन से चार सूखी लाल मिर्च इसमें ऐड कर दिया। इस तरीके से इनको क्रंची हो जाएंगी, मैं इसके से निकाल लूँगी। बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं ये kadhi के साथ। और वन फोर्थ वन टीस्पून मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया है। तो kadhi में एक बॉईल आ चुका है, अच्छे से kadhi को पकते पकते काफ़ी देर हो चुकी है। तो उसके बाद मैंने इसमें पकौड़ी ऐड कर दी और मैं kadhi के लिए यहाँ पर तड़का तैयार कर रही हूँ। मैंने इसमें one table spoon and half मैंने देसी घी इसमें ऐड किया है। और मैंने वन फोर टी स्पून इसमें जीरा ऐड किया है और कश्मीरी लाल मिर्च इसमें ऐड किया है और लाल मिर्च पाउडर इसमें ऐड किया है और मसाले को मैंने इसको तड़के को अच्छे से भून लिया है और फिर कढ़ी में इसको ऐड कर देंगे। देसी घी का इस तरीके से ऊपर से तड़का गाइस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसको आप ज़रूर ट्राई करें। और गाइस बिना ओनियन के भी ये कढ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इतनी कढ़ी यहाँ पर सात से आठ मेंबर के लिए काफ़ी है। तो देख सकते हैं कढ़ी बहुत ही ज़्यादा पक चुकी है, बहुत बढ़िया बनकर तैयार हुई है। आई होप आप सभी को ये पसंद आएगी।